आज मैं अपने नाना जी के घर हूँ और बहुत प्यारी शाम हैं और मैं आप लोगों को सब कुछ दिखाऊंगी इस व्लॉग में, so enjoy! मैं आप लोगों को चीज बता दू तो आज मैं इस व्लोग में अपने नाना जी के घर का एक डिफरेंट पार्ट दिखाऊंगी वैसे भी लवी ने एक और वीडियो बनाया था जिसमें उसने एक पार्ट दिखाया था वो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसको लिंक में डाल दि मैं जा रहे ही उपर और थोड़ा सा अंधेरा होगा तो दोस्तों यहां अंधेरा बहुत है चलिए मैं आपको इस चीज दिखाती हूँ अब देखें मैं उपर आच चुकी हूँ और अब मैं आपको अपता च्छत दिखाती हूँ किता बड़ा है फ्रेंड्स इस फ्लार को देखें वाव इत्ते सुन्द फ्लार तो मैंने कभी नहीं देखा था इनको तो देखें वाव किता सुन्दर है वाव वो देखें किता सुन्दर है न्यू डिस्क्लाइमर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप जितने भी ब्यूटिफुल फ्लार्ज हैं मैंने उन सब का एक फोटोग्राफी वीडियो बनाया है जो शॉट्स में अविलेबल है तो आप प्लीज डिस्क्रिप्शन चेक करें और मेरे उस न्यू वीडियो को ज़रू चेक आउट करें वो मेरे खुद के क्लिप्ट फोटोग्राफ से और ये देखें लवी ने आपको जो मैंगो ट्री दिखाया होगा वो ये वाला है और ये वाला भी एक मैंगो ट्री ही है दोस्तों ये फ्लार इतना प्यारा था कि मैंने एक ले लिया बहुत प्यारा फ्लार है ऐसा फ्लार है आप देख सकते हैं कि इसके लीफ जैसा स्ट्रॉक्चर है और एकदम लीफ जैसा दिखता है लेकिन है एकदम पेंक कलर का मुझे नहीं ब creeping कि लीफ है आई देखें फ्रेंड्स किते बड़े बड़े प्रीज हैं हम सबसे बड़े वाले चट पे चलेंगे और आई होप आपको वहां का व्यू बहुत अच्छा लगेगा तो अब मैं उपर वाले चट पे आ गई देखे मेरा उपर वाले चट और वाव स्काई किता ब्यूरिफॉल देख रहा है वाव ये देखे कितना सुन्दा व्यू आ रहा है और वो देखे माउंटेंस कितना प्यारा सब कुछ दिख रहा है और ये सब देखे वाव मुझे सबसे सुन्दा स्काई लग रहा है आपको क्या लग रहा है जरूर केमेंट में बताएं वो है मेरा पुराना घर और ये मेरे रिलेटिव स्काई घर है और ये है मेरा नए घर तो अब हम उपर आ चुके तो यही वाला च्छत जिस पर अभी मैं गई थी दोस्तों आपनों को एक चीज दिखाऊं ये देखिए यहां पर एमटी स्पेस है तो ये देखिए नीचे हम लोग कित्ता उपर आ चुके हैं ओके अब तो स्काई और प्यूटिफुल दिख रहा है मुझे तो यहां फोटोग्राफी करने का मन कर रहा है अपने नानी के घर ये अपने होमटाऊन ही जानर में किता मज़ा आता है सबको आता है क्योंकि अपने फे ही घर में रहते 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 सब लोग बोरू जाते हैं तो अभी मैं यहां पर रुकूंगे कुछ दिन और आप कमेंट पर बताईगा कि आपको किस टाइट का व्लोग चाहिए हम उस चीज को जरूर दिखाएंगे और येस कितना फ्रिश एर चल रही है कि मैं क्या बताऊं तो यहां बहुत मज़ा रहा है और मैं बहुत हाइट पर यहूं तो और मज़ा रहा है कि यहां एर स्कुलेशन बहुत ज़्यादा है और वहां सारे काउज है आई कांट स्टॉप वॉचिंग न स्काई एक और बाथर डाइकर साइड में वाव तो फ्रेंज अब हम लोग नीचे चलते हैं हाँ नीचे जाने से पहले मैं आपको एक और चीज दिखाऊंगी और हाँ मैं आपको एक भी चीज दिखाने में मिस नहीं करूँगी लेट इवनिंग हो चुके तो सब कुछ बहुत डार्क दिख रहा इसलिए इत्ता भी सब कुछ अच्छा नहीं दिख रहा लेकिन मैं ट्राइ करूँगी किसमें मैं लाइटनेस और ना पाऊँ प्लाश की मदद से नीचे जा रही हूँ मैं फास फास नहीं जा रही क्यों मुझे डर लग रहा है कि मैं गिर न जाओ तो अब हम लोग बस आई ही चुके हैं और लेक्स सी अब मैं आपको क्या दिखा सकती हूँ आर योब से रूम में बैठने ओके गाईज बाई बाई